हे गाइस, एक स्टॉक देखा होगा आप लोगों ने, South Indian Bank, बहुत अच्छा रिटर्न निकाल के दिया है, है कि नहीं है? और जब ये स्टॉक बहुत नीचे था तो जितने लोगों ने खरीदा उनको फ़ायदा हो रहा होगा। कहाँ? जब ये स्टॉक नीचे था जितने लोगों ने खरीदा उनको फ़ायदा हो रहा होगा। तो एक ऐसा ही स्टॉक है जो ऑल टाइम लो है। मैंने थंबनेल में ये नहीं लिखा कि 10-20 रुपये का स्टॉक है, मैंने क्या लिखा कि इसी तरीके का स्टॉक है जो ऑल टाइम लो है। इसलिए मैंने वीडियो स्टार्ट करते ही सोचा आप लोगों को पहले बता दूं ताकि आपको क्लैरिटी मिल जाए। और ये स्टॉक समझो कि मतलब बहुत तेज़ भागने वाला है, जो दूसरा आपको बताने वाला हूँ। बहुत दो मिनट के अंदर ही मैं आपको बता दूंगा। यहाँ पर पहले मैं आपको चार्ट पैटर्न ही दिखा देता हूँ। केवल पचास रुपये का शेयर है, आप चार्ट पैटर्न देख लीजिए, ऑल टाइम लो है, है कि नहीं? और यहाँ पर देखोगे तो एक तरीके से कंसोलिडेट किया स्टॉक, भागा नहीं है अभी तक। मैं जूम करता हूँ आपके साथ में, देख लीजिए। स्टॉक को जूम करने से क्या पता चलता है कि स्टॉक ऑल टाइम लो पे है। और साथ में अगर आप देखोगे तो स्टॉक पूरी तरीके से कंसोलिडेट कर रहा है, अब थोड़ा थोड़ा ये भागना स्टार्ट कर रहा है। तो यहाँ पर एक बड़ा टारगेट देखने को मिला है। तो ये कौन सा, ये भी बैंक ही है, वो जो South Indian Bank था वो बैंक था, तो ये भी बैंक ही है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये है Punjab National Bank, all time low पे आपको देखने को मिल रहा है। सबसे पहले चीज़ टेक्निकली आप समझो, चीज़ें जब भी नीचे आई है एक बार ऊपर गया है, चीज़ें जब भी नीचे आई है ऊपर ऊपर गया, यहाँ पर भी नीचे गया है तो ऊपर नहीं गया लेकिन कुछ लोगों ने बड़ा टारगेट दे दिया है। बैंकिंग सेक्टर में तो हैं और भी अच्छे अच्छे बैंक, अच्छे अच्छे बैंक हैं, लेकिन यहाँ पर जो टारगेट दिया गया है ना वो मतलब कुछ अलग ही टारगेट दिया गया है। अगर आप देखोगे तो देखो बताया गया कि अस्सी रुपये से सौ रुपये जा सकता है, देख लीजिए अस्सी रुपये से सौ रुपये जा सकता है। और मैं आपको टारगेट लेवल दिखाता हूँ जो लेटेस्ट दिया गया है। यहाँ पर भी देखोगे तो सौ रुपये का टारगेट दिया गया है। Punjab National Bank fifty five रुपये से सौ रुपये का टारगेट दिया गया है, ठीक है। प्रभुदास ने बोला है खरीदने के लिए। ये देख लीजिए यहाँ पर आपको सारी चीज़ें बताया गया है। तो पहली चीज़ स्टॉक बहुत नीचे मिल रहा है। दूसरी चीज़ टेक्निकली अगर आप देखो तो कंपनी ने बॉटम भी बना रखा है जो बनाना चाहिए। और तीसरी चीज़ तो भाई मतलब किसी एक्सपर्ट ने टारगेट भी दे, दे रखा है। चौथी चीज़ अगर आप देखोगे तो पूरा स्टॉक गिर रहा है बाजार में, मतलब कुछ भी गिरावट है, लेकिन बैंकिंग सेक्टर थोड़ा मजबूत है। सबसे बड़ी चीज़ देखोगे तो यहाँ पर लोगों के ऊपर ज़्यादा रिस्क नहीं है, कंपनी आपको डिविडेंड भी देती है। और अभी अगर आप देखो तो प्रमोटर के पास सेवेंटी थ्री परसेंट हिस्सेदारी है। फॉरेन वाले के पास भी देखोगे तो फॉरेन वाले भी अपनी हिस्सेदारी बढ़ा रहे हैं, डोमेस्टिक वाले के पास ऑलरेडी काफ़ी बड़ी हिस्सेदारी है, पहले से भी ज़्यादा हिस्सेदारी है और इस क्वार्टर में भी बढ़ाया गया है यहाँ पर अगर आप देखोगे तो। और पब्लिक के पास पहले देखोगे तो पहले जो था अभी भी मतलब थर्टीन परसेंट के बाजू में ही देखने को मिला, मतलब पब्लिक के पास ज़्यादा रिस्क नहीं है। तो इस हिसाब से अगर हम देखें तो थोड़ा बहुत टेक्निकली बन सकता है, लेकिन मैं आपको लाइफ टाइम के लिए नहीं बोलूँगा, लॉन्ग टर्म के लिए नहीं बोलूँगा। जो टेम्प्रेरी आपको बेनिफिट देखने को मिलता है, जो एक्सपर्ट ने बताया उसको फॉलो करके लेके निकल जाना चाहिए शॉर्ट टर्म में। क्योंकि अगर बहुत सारे जो एनालिस्ट हैं उनकी राय अगर आप देखते हो तो किसी दो ने बोला ख़रीदने के लिए, छः ने बोला है होल्ड करने के लिए और बाकी सिक्स ने बोला है सेल करने के लिए। यहाँ पर देख लीजिए, ये देख लीजिए, Punjab National Bank पे। तो टेक्निकली थोड़ा बहुत बेनिफिट हो सकता है, इस वजह से बताया जा रहा है आपको। इसी वजह से मैं नहीं बोल रहा हूँ कि मतलब लंबे समय के लिए देखना है, ठीक है, ओके ओके है। बैंकिंग सेक्टर में अभी स्ट्रेंथ है, अपॉर्चुनिटी है, तो थोड़ा बहुत टेम्प्रेरी बन सकता है। लेकिन मैं आपको बोलूँगा रिस्क एंड रिवॉर्ड अपने पास और रखिएगा ज़रूर, रिस्क एंड रिवॉर्ड। कुछ भी करने से पहले एक बार अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से भी कंसल्ट जरूर कर लीजिए। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हैं तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हो, जहाँ पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री, डिलीवरी चार्जेस फ्री, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाकर अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में।